सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम संज्ञा प्रकरणों का अध्ययन कर रहे हैं। इसमें हमने चार सूत्रों के बारे में जाना है और एक सूत्र को आज हम जानेंगे क्योंकि थोड़ा सा बड़ा है, इसमें समझाने में थोड़ी, हालांकि एक नहीं दो हैं, चलिए देख लेते हैं, एक है या दो हैं, उसी में आते जाएंगे। संज्ञा प्रकरण, ठीक है, सूत्र देख लेते हैं। इसमें तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम, तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम। अब देखिए इसमें थोड़ी सी बातें समझने की हैं। तुल्य अस्य आस्य प्रयत्न सवर्ण, मैं लिख दूं यहां तुल्य आस्य प्रयत्न सवर्ण, ठीक है। ध्यान से देखना, अगर इसकी व्याख्या सीख गए तो हमने संधियां सीखी हैं, अकहा सवर्णे दीर्घा, जो सवर्ण जो प्रयोग किया गया है उसमें ही बताता चला हूं मैं, और मैंने संधियों में इसको विशेष रूप से बताया है कि जो बदलाव होगा वो किस किस का कैसे कैसे होगा, है ना। सवर्ण ये संज्ञा है, सवर्ण संज्ञा होती है। प्रयत्न कौन कौन से होते हैं? आभ्यंतर प्रयत्न इसमें मुख्य रूप से लिया गया है, याद रखना इसको। प्रयत्न तो बाह्य भी होते हैं, बाह्य और आभ्यंतर दो होते हैं, लेकिन यहाँ आभ्यंतर प्रयत्न का प्रयोग किया गया है। आस्य का मतलब होता है उच्चारण स्थान, है ना। तुल्य का मतलब समान। जो प्रयत्न है वर्णों के, अक्षरों के, वो एक ही स्थान से उच्चरित हों, उनका समान स्थान हो, है ना, उच्चारण का स्थान कैसा हो, समान हो, तो उनकी क्या हो जाती है, सवर्ण संज्ञा हो जाती है। उम्मीद है थोड़ी सी बात समझ में आई होगी। तो मैं यहाँ एक दो चीज लिख दूं आपको, फिर और समझ में आ जाएगी। जैसे कंठ है, कंठ से बोलने वाले जितने भी वर्ण हैं वो सवर्णी होंगे। देखिए आ, का, खा, गा, घा, ङा, अकुहु विसर्जनीयानाम कंठा, सारे के जितने भी हैं, ठीक है। अब ये क्या होंगे? ये सवर्णी होंगे क्योंकि ये कंठ से बोले जाते हैं। ऐसे ही तालु, इच्युषाणाम तालु, ऋटुषाणाम मूर्धा, जितने भी वर्ण जो स्थान से बोले जा रहे हैं वो सबकी सवर्ण संज्ञा हो जाएगी इस सूत्र के अनुसार। तुल्यास प्रयत्नम सवर्णम, क्या हो जाएगी उन वर्णों की? एक बार ध्यान रखना, सवर्ण संज्ञा उसकी होगी जो कंठ आदि से एक स्थान से बोले जाते हैं, ना कि एक जैसे दिखने वालों से, ठीक है। अब देखते हैं थोड़ी सी बात, लेकिन लेकिन परंतु यहां पर लग जाता है, एक और सूत्र लग जाता है, इसलिए मैंने बोला था एक या दो सूत्र देखेंगे। ना झलऊ, मैंने शायद इसको एक जगह समझाया है संधि में ही, क्या बन जाएगा इसका? ना अच हल, है ना। व्याख्या करेंगे इसकी तो ना अच हल, यानी अच और हल, अर्थात अच से मतलब हमारा है स्वर और हल से मतलब है व्यंजन, दो हो गए, याद रखना, अच और व्यंजन ना लग रहा है इसमें, स्वर और व्यंजन की सवर्ण संज्ञा नहीं होती। आ का खा गा घा ङा ये सब कंठ से ही उच्चारित होते हैं, इनकी सबकी सवर्ण संज्ञा होनी चाहिए थी, परंतु आ की और का की सवर्ण संज्ञा नहीं होगी। स्वर स्वर की सवर्ण संज्ञा होती है, व्यंजन व्यंजन की सवर्ण संज्ञा होती है। बस इतनी बात याद रखनी है। ये जो सूत्र बताया है दूसरा, ये सिर्फ ये बताता है कि अच और हल की सवर्ण संज्ञा नहीं होती, हालांकि एक जगह से उच्चारित होते हैं फिर भी उनकी सवर्ण संज्ञा नहीं होगी। सवर्ण संज्ञा किसकी होगी? स्वरों की या केवल व्यंजनों की। का और खा की तो सवर्ण संज्ञा हो सकती है, लेकिन आ और का की और आ और गा खा की नहीं होगी। इतनी बात याद रखना। कुल मिलाकर के स्वर और व्यंजनों की आपस में सवर्ण संज्ञा नहीं होती, इसलिए इनमें कभी कोई परिवर्तन नहीं होता। अब बातें ये तो समझ में आपके आ गई होंगी, ठीक है। अब चलते हैं एक दूसरी तरफ, थोड़ा इसको मैं मिटाऊं ये, ठीक है, यहां से ना झलऊ का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, ना अच हलऊ यानी अच और हल की सवर्ण संज्ञा नहीं होती। अब बचे हमारे पास आ, आ की सवर्ण संज्ञा कैसे हो? आ तो एक ही है, लेकिन मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैंने जब संज्ञा प्रकरण शुरू किया था शुरू में, अब तो ये नया शुरू किया है, इसे विशेष संज्ञा प्रकरण के नाम से प्रयोग करते हैं हम, तो उसमें हमने बताए थे कि जो स्वर हैं वो उदात्त, अनुदात्त, स्वरित, अनुनासिक, अनुनासिक, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत, इस तरह से ये बनते चले जाते हैं। तो ये आ जो है वो तीन प्रकार से कैसे बनेगा? नंबर एक, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत। दूसरे स्थान पर उदात्त, अनुदात्त, स्वरित, ठीक है, और तीसरे स्थान पर अनुनासिक, ठीक है, अनुनासिक और अननुनासिक, अननुनासिक। अब देखिए आ ह्रस्व दीर्घ प्लुत कैसे होता है, इसका मैं यहां बना देता हूं, है ना, इससे साफ समझ में आ जाएगा आपके। यहां पे लिख लेते हैं ये उदात्त, अनुदात्त, स्वरित, ठीक है। अब देखते हैं ह्रस्व दीर्घ प्लुत, आ लेते हैं ना, ह्रस्व दीर्घ प्लुत, फिर क्या है अनुनासिक और अनुनासिक। तो अनुनासिक तो ये हो गए, अनुनासिक और अनुनासिक वाले लेते हैं हम, ह्रस्व दीर्घ प्लुत, ठीक है, ये अनुनासिक हैं। इसी तरह से अनुदात्त में स्वरित में लेंगे। मैं इसमें लाइन खींच लूँ एक, ह्रस्व दीर्घ प्लुत, इसमें अनुदात्त में नीचे पड़ी लाइन होती है, ठीक है। दूसरा है बिल्कुल सेम है, इसमें कोई भी अंतर नहीं है, ये अनुनासिक हैं, बस इसमें पड़ी लाइन नीचे ध्यान रखना है। स्वरित में ले लेते हैं, स्वरित में क्या होती है, ऊपर होती है एक लाइन सीधी, है ना, दीर्घ और प्लुत, तो इनमें सब पे ऊपर लाइन होगी, पंक्ति होती है लाइन, ये हो जाएगा तुम्हारा आ, साइड में रहेगा। इसमें चिन्ह होते हैं, ये ये वेदों में चलते हैं, ठीक है। इस तरह से उदात्त, अनुदात्त, स्वरित, फिर ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत, ये अनानुनासिक हो गए। फिर ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत, ये अनुनासिक हो गए। ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत, तीन ये हो गए। उदात्त, अनुदात्त, स्वरित तीन ही हो गए। फिर इनके अनुनासिक और अनानुनासिक ये दो दो हिस्से और हो जाते हैं। इस तरह से दो, चार और छः, छः और तीन हिस्से हैं, अठारह भाग यहां लिख लेते हैं। अठारह जो आ के भाग हुए या ये अठारह भागों में जो विभक्त हुआ आया, इन सब की सवर्ण संज्ञा होगी। इसी तरह से हमें और भी स्वरों को जानना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए मैं लिंक दे दूंगा, आप उस पर जाकर के अवश्य देखें। वहां स्वरों को बताया गया है कौन सा स्वर कितने प्रकार का है। तो उम्मीद है ये आज संज्ञा प्रकरण में मैंने समझाने का प्रयास किया है सूत्र को, आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। और हम आने वाले समय में संज्ञा प्रकरण के साथ साथ बीच में यदि समय मिलता है तो वैदिक साहित्य की भी शुरू शुरुआत करने जा रहे हैं, क्योंकि वैदिक साहित्य बहुत उलझा हुआ है। तो जब उलझाव हमारे मस्तिष्क में होता है तो हम सही से इन चीज़ों को कर नहीं पाते। तो उसके लिए हम शुरू करने जा रहे हैं और एक क्रम देंगे उसमें, जिससे कि एक सीढ़ी नुमा, जैसे छत पे जाना है तो हम सीढ़ी एक क्रम से होती हैं, ऐसे ही वैदिक साहित्य को समझाने का भरपूर प्रयास करेंगे और उम्मीद करेंगे आपसे, यदि आपको पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दिया करें, जिससे हमें पता चले कि हम अच्छे से कर रहे हैं, और कमेंट भी अगर करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद।